गाजिपूर सीट से सांसद और समाजवादी पार्टी के उमीदवार अफजाल अंसारी के मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। गाजिपूर सीट से चुनाव लड़ेंगे या नहीं। गहराल अब सुत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि हाई कोट का फैसला पैंडिंग रहे या फिर उनके खिलाफ आए। लेकिन अफजाल अंसारी अब चुनावी मैदान से नहीं हटेंगे और वो खुद ही चुनाव लड़ेंगे। अफजाल अंसारी ने ये फैसला परिवार, पार्टी और अपने वकीलों की राय के बाद लिया है। दरसल हाई कोट में अफजाल के मुकदमे की पैरवी कर रहे वकीलों ने राय दी हैं कि अगर उन्हें हाई कोट से राहत नहीं मिली और उनकी अर्जीक खारिज हो गई तो भी सुप्रीम कोट ने जिस तरह गाजिपूर के ट्रायल कोट के फैसले पर रोक लगाई थी उसी त सकता है अगर सुप्रीम कोट ने भी सजा रद नहीं की तो जीतने के स्थती में उनकी सदस्यतार रद होगी और गाजिपूर सीट पर दोबारा चुनाव होगा दोबारा चुनाव आने के नौबत पर वह बेटी नुसरत अंसारी को मैदान में उतारेंगे वहीं अफजाल अ सारी का मानना है कि अगर चुनाव के बाद कोट का फैसला उनके पक्ष में आता है तो ठीक है वरना अगर वह चुनाव जीतने के स्थती में आने के बाद अगर फैसला उनके पक्ष में नहीं आता है तो साहनुभूती पर उनके बेटी नुसरत चुनाव जीत जाएंगी ये फैसला अफजाल ने पार्टी के नेताओं और कानूनी चानकारों से जो सलहाली है उसमें यही नतीजा निकला है कि निर्दली उमीदवार के तौर पर चुनाव लड़ रही बेटी नुसरत को पूरे वोट ट्रांसवर नहीं हो सकेंगे क्योंकि तमाम वोटर साइकल का सिंबल देखकर वही वोट कर देंगे और चुनाव फंस जाएगा अफजाल अंसारी को पिछले साल 29 अप्रेल को गैंक्स्टर के एक मामले में 4 साल की सजा मिली थी सजाय अफता होने के वजह से उनकी लोगसभा की सदस्यता ने रस्तो हो गई थी हालंकि सुप्रीम कोट द्वारा स सजा पर रोक लगाय जाने के वजह से उनकी सांसदी बाहल हो गई थी सुप्रीम कोट ने इलहाबाद हाई कोट को 30 जून तक अफजाल अंसारी की आचिका पर सुनवाई पूरी कर फैसला सुनाने को कहा था इसी बीच यूपी के मुखे मंत्री योगी आदितनात ने पर रंसारी परिवार पर हमला बोला है य ने ओसकता है इस से कौरा जूट अगर समाजवादी पार्टी कहे के हमने राममंदीर बना दिया क्या आप मानेंगे क्या उमानेंगे क्या अले रांब गोली चलाने वाले मंदिर क्या बनांगे रांतंग बाध्यों के पेरोकार और माफियाओं के सामने घुटने टेकने वाले राम मंदर का निर्मान और आपको सुरक्सा क्या प्रदान करेंगे